नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 01 August 2023 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर। वार के स्वामी मंगल देव को नमन कर मंगल की कामना करते हुए चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के पंचांग की। आज मंगलवार है, पुरुषोत्तम मास, शुक्ल पक्ष की आज पूर्णिमा तिथि है, उत्तराषाढ़ा नक्षत्र है शाम चार बजकर के तीन मिनट तक और इसके पश्चात श्रवण नक्षत्र है। प्रीति योग विष्टिकरण है। बात होगी पंचांग की। चंद्रमा आज मकर राशि में रहेंगे और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के अड़तीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के इकतीस मिनट तक का होगा। वहीं राहु काल दोपहर 3 बजे से शाम साढ़े चार बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहु काल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। प्रिय दर्शकों, दिव्य महाप्रयोग में आज 5 ऐसे दिव्य ज्योतिषीय सूत्र पर चर्चा होने वाली है जिसे समझना इसलिए भी बेहद आवश्यक है क्योंकि आज के इस परिवेश में देखा जाए तो 90% लोगों के जीवन से जुड़ी हुई है ये परेशानी। उसका मैं कुछ उपाय भी बताने वाला हूं। तो दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, साथ ही साथ 6 अगस्त दिन रविवार के मुहूर्त की भी चर्चा होगी, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थिति। गुरु और राहु युति बनाकर मेष राशि में संचरण कर रहे हैं, सूर्य कर्क में है, बुध शुक्र और मंगल ये तीन ग्रह युति बनाकर सिंह राशि में संचरण कर रहे हैं, केतु तुला में, चंद्रमा मकर में और शनिदेव वक्र अवस्था में कुंभ राशि में संचरण कर रहे हैं। ये है ग्रह स्थिति। तो गोचर कुंडली में शुक्र और शनि वक्र अवस्था में संचरण कर रहे हैं और आज चंद्रमा का जो संचरण है वो सूर्य के नक्षत्र में है। तो सूर्य के नक्षत्र में संचरण करे चंद्रमा आपको किस तरह से प्रभावित करेंगे? मंगलवार का दिन और सूर्य के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण देखा जाए तो उग्रवार है मंगलवार और उग्र ग्रह के ही नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है। कैसा रहने वाला है दिन आपके लिए? नौकरी पेशा लोगों के लिए आज का दिन कैसा है? व्यापारी वर्ग के लिए आज का दिन कैसा है? विद्यार्थियों के लिए आज का दिन, तो वहीं गृहिणियों के लिए आज का दिन कैसा है? कौन सी राशियां हैं जिनके लिए आज का दिन बेहद खास है? कौन सी राशियां हैं जिन्हें बेहद सावधान रहने की आवश्यकता है? कौन सी राशियां हैं जिन्हें अपने सभी नए कार्य आज प्रारंभ करने चाहिए और कौन सी राशियां हैं जिन्हें अपने नए कार्य प्रारंभ करने से आज बचना चाहिए? और कौन सा उपाय है जिसे करके आप आज इस दिन को श्रेष्ठ बना सकते हैं? इन सभी विषयों की चर्चा आगे हम राशिफल में करेंगे। तो यह है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपकी जन्म राशि के आधार पर है। यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं मुहूर्त की। 6 अगस्त दिन रविवार, प्रसूति का स्नान का मुहूर्त प्रातः 9 बजे से दस बजकर के छियालीस मिनट तक। भूमि, वाहन, ये दोनों क्रय और विक्रय दोनों का मुहूर्त मिल रहा है। लाल रंग का वस्त्र धारण करना चाहते हैं तो उसका मुहूर्त, नृत्य गीत वाद्य कला आरंभ कराना चाहते हैं तो उसके लिए मुहूर्त, नौकरी ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसके लिए मुहूर्त, आवेदन पत्र लिखना है ऑनलाइन या ऑफलाइन तो उसके लिए मुहूर्त, नया शस्त्र धारण करना चाहते हैं, ईंट निर्माण कराना चाहते हैं, ये सभी कार्य प्रातःकाल सिंह लग्न में छह बजकर के बीस मिनट से आठ बजकर के चौंतीस मिनट तक अथवा वृश्चिक लग्न में दोपहर एक बजकर के तीन मिनट से दोपहर तीन बजकर के बीस मिनट के बीच संपन्न किए जा सकते हैं। प्रिय दर्शकों, एक और मुहूर्त मिल रहा है, शल्य कर्म का मुहूर्त, यानी कोई ऑपरेशन इत्यादि करवाना है, डॉक्टर ने यदि आपको पूर्व से कह रखा है, आपको जानकारी है कि हाँ जी कराना जरूरी है, तो ये मुहूर्त है, 5 दिन बाद है आज से, नोट करिए। दस बज करके छियालीस मिनट से दोपहर एक बज करके तीस मिनट के बीच मुहूर्त है, आप ऑपरेशन इत्यादि कराना चाहते हैं करा लीजिए। चलिए चलते हैं दिव्य महाप्रयोग की महाप्रयोग की ओर। प्रिय दर्शकों, आज आप अपने आप को ही ले लीजिए, उदाहरण कहीं और नहीं लेना है। क्या आप ये नहीं मानते कि गाहे बगाहे किसी न किसी बात को लेकर के पिता से आपके अनबन हो जा रहे हैं, मतभेद हो जा रहा है? कम से कम 90% लोगों के लिए तो मैं ये गारंटी ले ही सकता हूं कि 90% लोग ऐसे हैं जिनका पिता के साथ किसी न किसी बात को लेकर के मतभेद इत्यादि की स्थिति हो ही जाती है। प्रिय दर्शकों, जब आज ऐसा हो रहा है तो ऐसा थोड़ी है कि आज से 50 साल पहले और 100 साल पहले, 200 साल पहले ऐसा नहीं होता होगा। 200 साल पहले भी पिता पुत्र में मतभेद होते होंगे, होता ही रहा था।
सवाल ये उठता है कि जब हम ऐसी स्थिति उत्पन्न करते हैं, माता-पिता का अपमान करते हैं, तो उससे एक श्राप की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। जरूरी नहीं है कि ऐसी अवस्था में माता-पिता ने आपको श्राप दिया हुआ हो, हाथ में जल लेकर के संकल्प किया हो कि चाहो मैं तुझे श्राप देता हूं या देती हूं तुम्हारा नाश हो, ऐसा तो माता-पिता कभी कर ही नहीं सकते हैं। परंतु हमारे आचरण, हमारे व्यवहार के कारण वो जब दुखी होते हैं तो उस दुख से एक श्राप की स्थिति उत्पन्न होती है, जिसे मातृश्राप या पितृश्राप यानी पिता का श्राप कहा जाता है। पितृश्राप भी एक दूसरा होता है। एक होता है कि पितरों का श्राप लगा हुआ है, जिसके चलते मैं बात कर रहा हूं पिता के द्वारा दिए श्राप का या पिता के श्राप का, और वो कैसे बनता है, इससे संबंधित पांच सूत्र आपको मैं बता रहा हूं। प्रिय दर्शकों, जन्म कुंडली में ये पांच सूत्र तो आप सुनी लीजिए, पर और भी एक बात समझ लीजिए। सूर्य किसी भी तरह से पीड़ित है, सूर्य किसी भी तरह से पीड़ित है तो पिछले जन्म का भूल जाइए, इस जन्म में भी आप पिता के साथ संबंध को खराब रखते होंगे, पिता से किसी न किसी बात को लेकर के आपका मतभेद होता ही होगा। संभव है आप दिल से बहुत सम्मान करते होंगे, संभव है कि जरूरत पड़ने पर दिल निकाल के देने के लिए तैयार हैं आप, लेकिन जब आप साथ होते हैं तो मतभेद शुरू हो जाता है, और उसमें कोई बड़ी समस्या नहीं है क्योंकि एक जनरेशन का गैप है, वो होता ही है। तो जाहिर सी बात है पीछे भी हुआ है, तो उसी का परिणाम कुंडली में अभी भी जारी है और अभी भी हम वही कर रहे हैं। पहले सूत्र सुनिए। प्रिय दर्शकों, ज्योतिष शास्त्र के मर्मज्ञ कहते हैं कि जन्म कुंडली में सूर्य कुंडली के पंचम भाव में पंचमेश होकर के बैठे हो, यानी मेष लग्न की कुंडली की चर्चा है ये। और ऐसे सूर्य कैसे हैं तो पाप मध्यत्व में, यानी सूर्य के दोनों तरफ पापग्रह बैठे हों, और साथ ही साथ ऐसे सूर्य पर पापग्रह की दृष्टि या पापग्रह से ये युत भी हों। और बड़ा एक कमाल का विषय खड़ा हो जाता है कि इतने सारे पापग्रह तो कुंडली में है नहीं, फिर ये सूत्र कैसे सिद्ध होगा? सूर्य स्वयं अगर हम पापग्रह के रूप में रख लेते हैं तो, तो इस सूत्र को ऐसे समझा जा सकता है कि संभवतः अगर देखें तो चंद्रमा ही मान लीजिए एक तरफ सूर्य के होगा और एक तरफ शनि होगा या राहु हो गए, तो चंद्रमा यहाँ पर पापग्रह हो गए क्योंकि सूर्य के करीब पहुंच गए हैं। मंगल भी होते हैं तब भी मंगल पापग्रह है, क्रूर ग्रह के रूप में देखा जाएगा उनको। अब इनमें से कोई दो ग्रह यानी शनि राहु ही मान लिया जाएगा जन्म कुंडली के दोनों तरफ हो गए, यानी पंचम भाव के, और सूर्य पंचम में बैठे हैं पंचमेश बन करके। अब उनके साथ या तो मंगल हो जाए या मंगल की दृष्टि पड़ जाए तो पापग्रह की ही दृष्टि मानी जाएगी। ये इस बात की सूचना देता है कि ऐसे जातक के ऊपर पिता का श्राप है। जन्म कुंडली का पंचम भाव पाप मध्य में हो और पंचमेश नीच का हो और नवमांश में मकर, ध्यान से सुनिएगा, जन्म कुंडली में पंचम भाव पाप कर्तरी योग में हो, दोनों तरफ पापग्रह हो, पंचमेश नीच का और नवमांश में मकर या कुंभ राशि में हो, तो ये इस बात की सूचना है कि जातक को पिता का श्राप लगा हुआ है। तीसरा सूत्र सुनिए, जन्म कुंडली में, अच्छा इस जो दूसरा सूत्र आपको मैंने बताया है, इस सूत्र का तो प्रभाव यह भी है कि जातक को इस जन्म में संतति का सुख भी नहीं मिल पाता है। तीसरा सूत्र सुनिए, पंचम में गुरु और सूर्य की युति हो, पंचम में देवगुरु बृहस्पति और सूर्य की युति हो और ये दोनों पाप ग्रह से दृष्ट और साथ ही साथ लग्न पर भी पापग्रह हो। बड़ा सरल है। मान लीजिए जन्म कुंडली के पंचम में सूर्य और गुरु हैं और शनि एकादश भाव में बैठे हैं, शनि की दृष्टि लग्न पर भी पड़ेगी और पंचम पर भी पड़ेगी, तो ये हुआ पिता के श्राप का योग। चौथा सूत्र सुनिए, सूर्य जन्म कुंडली में अष्टम में, शनि जन्म कुंडली में पंचम में और पंचम भाव का जो स्वामी है वो राहु से युक्त हो, ये भी पिता के श्राप की सूचना है। पांचवा सूत्र सुन लीजिए, जन्म कुंडली में बारहवें का स्वामी, जन्म कुंडली का जो बारहवां भाव है उसके स्वामी लग्न में हो, अष्टम का स्वामी पंचम में और दसम का स्वामी अष्टम में। इसमें से कोई भी एक ग्रह स्थिति आपको दिखाई पड़ रही है तो समझ लीजिए पिता के श्राप का लक्षण है, पिता का श्राप आपको लगा हुआ है। प्रिय दर्शकों, इन सभी सूत्रों में एक चीज कॉमन पाइए, क्या? पिता का श्राप भी लगा है और ये इस बात की सूचना है कि इस जन्म में वंश वृद्धि नहीं हो सकेगी या संतति सुख आप नहीं पा सकेंगे। आप सारे सूत्रों में पंचम भाव को देख रहे हैं। प्रिय दर्शकों, पंचम भाव पूर्व जन्म का भाव है और सूर्य के पीड़ित होने का मतलब पिता का श्राप, और जितने भी सूत्र आपने सुना है सब में कहीं ना कहीं पंचम सम्मिलित है। यानी एक पॉइंट ये भी है कि आपने अपने पिता को चाहे जैसे भी प्रताड़ित किया हो, अपमानित किया हो, उसका दंड भी इस जन्म में पिता के श्राप में के रूप में ऐसे ही नहीं है, उसमें यह भी है कि आपको भी संतति सुख नहीं मिल सकेगा। क्या करें? ऐसी किसी भी कुंडली में जहां सूर्य पीड़ित है, ये पितृश्राप ही है एक तरह से। रविवार का व्रत तुरंत प्रारंभ करिए, रविवार को नमक का त्याग करिए, मीठा भोजन वो भी एक बार। सूर्य की आराधना खूब करिए। पिता अगर हैं उनका सम्मान करिए, नहीं है कोई बात नहीं, घर में उनकी तस्वीर रखिए। जब भी कोई कार्य करने जाइए, सुबह उठिए, रोज उनको प्रणाम करिए। कोई कार्य करने जाइए, उनकी तस्वीर को प्रणाम करने करके जाइए। प्रतिदिन सायंकाल पितरों के नाम से घी का दिया जलाइए। ये सभी काम करिए। वो सभी लोग जिनकी कुंडली में इससे संबंधित लक्षण हैं और उनको संतति नहीं है, वो जो घी का दिया मैंने पितरों के नाम से जलाने के लिए कहा है वो अवश्य करें, आपके लिए बेहद आवश्यक है, अवश्य कीजिए। चलिए चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि।
मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज दसम में है। ये चंद्रमा आज सूर्य के नक्षत्र में है। देखा जाए तो आज पिता की सलाह आपको लेनी चाहिए। पिता के सलाह से ही कोई कार्य करे, दिन अच्छा रहेगा आपके लिए। सावधानी जरूरी है, विशेष करके माता पिता का सम्मान करिएगा, माता के स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा। अगर माता पिता के आशीर्वाद से आगे बढ़े तो आपके ज्यादातर कार्य समय से पहले ही पूर्ण हो जाएंगे। कोई नया व्यापार इत्यादि शुरू करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं। नई नौकरी का प्रस्ताव आपको मिलने वाला है। कोई भी कार्य करिए, जल्दबाजी मत करिए। जिस कार्य को करने में आपका मन न लगे या जो कार्य करने की इच्छा न हो उसे तो छोड़ ही दीजिए। व्यापारियों के लिए आज के दिन को मैं बढ़िया कहूंगा। व्यापार में आज का दिन आपके लिए लाभकारक रहने वाला है, पर ध्यान रखिएगा छोटी छोटी बातों पर गुस्सा करना आज आपके लिए ठीक नहीं है। विशेष करके तुनक मिजाजी आज आपको नुकसान पहुंचाने वाला है। ऑफर चाहे कितना भी बड़ा हो, चाहे वो नौकरी में हो, व्यापार में हो, जब तक उस ऑफर की गहराई को आप भली भांति न समझ जाएं उसे स्वीकार मत करिए, बल्कि उसे टाल दीजिए, कुछ दिनों का अवसर मांग लीजिए। दाम्पत्य जीवन सामान्यतः ठीक रहने वाला है। प्रेम संबंध के मामले में भी दिन ठीक है, प्यार का इजहार किया जा सकता है, कर सकते हैं। बात विद्यार्थियों की करें तो आज का दिन आपके लिए अनुकूल है, मन पढ़ाई में लगेगा, सफलता मिलेगी। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो माता पिता के स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा। आपके वैसे स्वास्थ्य में कहीं कोई परेशानी दिखाई नहीं पड़ रही है। आज देवी की आराधना करिए, देवी के मंदिर में जाइए, उनका दर्शन करिए, उनसे आशीर्वाद लीजिए। लकी अंक एक, लकी कलर आपके लिए आज केसरिया है, लेकिन इसका यह मतलब नहीं है निवेश तो आप करिए ही, भोलेनाथ की आराधना करते रहनी है। वृषभ की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली की स्थिति अगर आपके लिए देखी जाए तो ठीक है, आपको भी कुछ चीजों का ध्यान रखना है। पिता का सम्मान तो करना ही है, माता की कही बात को मानिए, अचानक कोई कार्य मत करिए। हालांकि काम के प्रति आत्मविश्वास बना रहेगा, जोश बना रहेगा, सफलता भी आपको मिलेगी। ऑफिस हो, फील्ड वर्क हो, कहीं भी रहेंगे काम आप करेंगे। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो भी आपके उच्चाधिकारी हैं, बॉस हैं, माता पिता जो भी हैं, सब आज आपसे संतुष्ट रहने वाले हैं। परंतु आपको भी जरा सावधान रहना होगा, ध्यान देना होगा। किसी के लिए अभद्र भाषा का प्रयोग मत करिए, चुगली किसी की मत करिए, विशेष करके बॉस की। व्यापारियों की बात करूं तो दिन बढ़िया रहने वाला है। किसी भी प्रकार के विवाद में फंसना आपके लिए ठीक नहीं है, विवाद से दूर रहिए। नकारात्मक सोच से अपने आप को जितना हो सके बचा करके रखिए और सबसे जरूरी बात, किसी के भरोसे मत रहिए, भावुक होकर के कोई कदम मत उठाइए। प्रेम संबंध के मामले में दिन को वैसे मैं ठीक कहूंगा, हालांकि प्रेमी से किसी बात को लेकर के तू तू मैं मैं भी होगी। दाम्पत्य जीवन आपका सुखमय रहने वाला है, जीवन साथी का पूरा सहयोग मिलेगा। और बात विद्यार्थियों की करें तो जबरदस्त रहने वाला है दिन। स्वास्थ्य के मामले में थोड़ी परेशानी है, सावधानी बरतिएगा, अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा, पेट में जलन की शिकायत होगी। आज रुद्राष्टकम का पाठ अवश्य करिएगा और हो सके तो शिव मंदिर में जाकर के शिवलिंग का दर्शन, शिव जी का दर्शन करिएगा। लकी अंक तीन, लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। निवेश भी आप करें।
मिथुन के जातकों के लिए भी कमोबेश दिन ठीक है। कोई नया कार्य आपको प्रारंभ नहीं करना, निवेश आपको नहीं करना। कार्य जो भी करेंगे उसका आपको लाभ मिलेगा, पर सावधानी जरूरी है। नौकरी पेशा लोगों के लिए मैं एक ही सलाह देता हूं, मूल मंत्र है ईमानदारी। झूठ मत बोलिए, मेहनत से पीछे मत हटिए, अपने काम से मत भागिए और जो भी काम हाथ में लिया है उसे पूरा करके ही दम लीजिए। जितना हो सके अधिक से अधिक मेहनत करिए, दिन श्रेष्ठ बीतेगा। व्यर्थ में अपना समय मत गंवाइए। व्यापारियों को व्यापार में लग जाना चाहिए, व्यापार को बढ़ाने में लग जाना चाहिए। जितना हो सके मेहनत करना चाहिए, कदम आगे बढ़ाइए, सफलता अवश्य मिलेगी। पैसा कहीं फंस सकता है तो जरा सचेत भी रहिए। आज मद्यपान मांसाहार से दूरी बनाकर रखिए। और सबसे जरूरी बात है वो है मिथुन राशि के जातकों के लिए, जो भी करिए सुव्यवस्थित ढंग से करिए। यात्रा बहुत सावधानी के साथ आपको करनी है और कोई बड़ा निवेश इत्यादि करने की सोच रहे हैं तो यहाँ भी मैं सलाह दूंगा, कर सकते हैं पर सावधानी के साथ ही करिए। वैसे मैं बता दूं कि शेयर मार्केट इत्यादि में मैंने मना किया है निवेश करने के लिए, अगर करते हैं तो सावधानी के साथ, अचानक कोई फैसला नहीं लेना, जानकार की राय से ही करेगा, नहीं तो फिर नुकसान हो जाएगा। जमीन जायदाद से संबंधित कोई काम करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। किसी को धन उधार नहीं देना है। अविवाहित हैं तो विवाह का प्रस्ताव आपको मिलने वाला है। जीवन साथी का साथ आपको अवश्य प्राप्त होगा। पार्टनरशिप में यदि कोई नया व्यापार शुरू करने की सोच रहे हैं तो व्यापार प्रारंभ कर सकते हैं, लेकिन पार्टनरशिप में अकेले करना है, नया कार्य प्रारंभ नहीं करना। विद्यार्थियों की बात करूं तो मेहनत थोड़ी ज़्यादा करनी पड़ेगी, तब जाकर के सफलता मिलेगी। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा। गाय को आज रोटी दीजिएगा, रोटी पर थोड़ा शक्कर डाल करके। लकी अंक पाँच, लकी कलर आपके लिए आज लाल है और निवेश आपको नहीं करना। भोलेनाथ की आराधना अत्यंत आवश्यक है। पुरुषोत्तम मास चल रहा है, भोलेनाथ की आराधना करते रहिएगा। कर्क के जातकों की बात करें तो दिन ठीक है। कार्यक्षेत्र में उच्चाधिकारी आपकी बातों को महत्व देंगे, आत्मविश्वास में आपकी वृद्धि होगी, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस में भी फंस सकते हैं। अहंकार से बचिएगा। जीवन साथी का सम्मान करिए, विपरीत के लिए अभद्र भाषा का प्रयोग मत करिए। कहीं कोई उलझन है पहले उसे सुलझाने का प्रयत्न करिए। प्रेम संबंध में यदि कोई परेशानी है तो उसमें सुधार करने का आपको प्रयत्न करना चाहिए। हालांकि घर परिवार के को लेकर के यदि कोई बड़ा फैसला करना चाहते हैं तो आप जरूर फैसला कर सकते हैं। इस मामले में दिन बढ़िया है। जरूरत पड़ने पर आपको सहयोग मिलेगा, समर्थन मिलेगा, परिवार का सहयोग मिलेगा। आपके रोजमर्रा के काम में पूर्ण होते देख रहा हूं। भूमि भवन से संबंधित जितने भी आपके काम हैं पूर्ण होते देख रहा हूं। परंतु आज अति व्यस्तता में रहने के कारण संभव है आप अपने स्वास्थ्य का ठीक से ख्याल नहीं रख पाएंगे। तो सबसे जरूरी है अति व्यस्तता में रहिए पर अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिए। मीडिया के फील्ड से जुड़े लोगों को बता दूं, मेहनत थोड़ी ज़्यादा करनी पड़ेगी तब जा करके सफलता मिलने वाली है। खर्च पर अपने नियंत्रण रखिए और सबसे जरूरी बात, कार्यस्थल पर बहस और मतभेद की स्थिति बन सकती है, तो ऐसे मामलों में आपको विशेष रूप से सावधान रहना होगा। मन की बात हर किसी से शेयर मत करिए। प्रेम संबंध के मामले में देखा जाए तो ठीक है दिन। दाम्पत्य जीवन में थोड़ी सी उथल पुथल की स्थिति है। जीवन साथी के स्वास्थ्य को लेकर के भी चिंता रहेगी। हालांकि एक बात बता दूं कि घर का वातावरण कोई खराब नहीं है। बात विद्यार्थियों की करें तो विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बढ़िया रहने वाला है। यदि कोई परीक्षा इत्यादि है तो उसका परिणाम आपके पक्ष में आएगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो पुराना रोग आज आपको परेशान कर सकता है। स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा। जीवन साथी के स्वास्थ्य का विशेष रूप से ख्याल रखिएगा। वाहन चलाते समय जितना हो सके सावधानी बरतिएगा। बजरंग बाण का आज तीन बार पाठ करिएगा। लकी अंक तीन, लकी कलर आपके लिए आज ऑरेंज है।
निवेश जानकार की राय से करिए और भोलेनाथ की आराधना करते रहिए। सिंह के जातकों की बात करूं तो कार्यक्षेत्र में आज संघर्ष से पीछे मत हटिए, सफलता मिलेगी। कोई महत्वपूर्ण सूचना भी मिलने वाली है। साथ के लोग आज आपके लिए बहुत मददगार होंगे, मैं ऐसा नहीं मानता। आज संभव है लोग आपके पीठ पीछे चुगली करें, आपके लिए मुसीबत खड़ी करें। अंतर इतना ही है कि कोई कुछ बिगाड़ नहीं पाएगा। दिन आपके लिए मददगार है, भाग्य आपके पक्ष में है। हाँ, एक मूल मंत्र यही है कि आपको संघर्ष से पीछा नहीं छुड़ाना, संघर्ष के पीछे पड़े रहिए। अधिकारी आपसे खुश हो जाएंगे, जो आपके अधीनस्थ हैं वो भी कहीं ना कहीं आपसे खुश हो जाएंगे। संभवतः उनका भी काम आप ही को करना पड़ेगा। पर जरूरत से ज़्यादा संवेदनशील भी मत होइएगा, बिना सोचे समझे कोई वादा मत कर दीजिएगा कि सबका काम अपने माथे उठा लेंगे तो पूरा नहीं कर पाएंगे। कोर्ट कचहरी से संबंधित कोई मसला है वहां आप जीत रहे हैं, पक्ष में मजबूत है वहां आपका। कारोबारियों के लिए भी दिन बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। वाहन का उपयोग सावधानी से करना है, अपना वाहन किसी उसको उधार मत दीजिएगा, चोट चपेट की घटना घटित हो सकती है। कोई ऐसी सूचना भी आपको मिल सकती है अपने नजदीकी रिश्तेदार इत्यादि से संबंधित जो थोड़ी सी आपको दुखी करे। मकान, भूमि, प्लॉट से संबंधित कोई कार्य करें तो बहुत सावधानी के साथ, प्यार का इजहार मत करेगा, नहीं विवाद की स्थिति उत्पन्न होगी। और दाम्पत्य जीवन आपका सुखमय है, ठीक है, जीवन साथी का सहयोग मिलेगा। विद्यार्थियों की बात करूं तो विद्यार्थियों के लिए भी आज के दिन को मैं ठीक कहूंगा। आज शिव मंदिर में जाइए और शिवलिंग पर नारियल का जल अर्पित करिए। लकी अंक एक, लकी कलर आपके लिए सफेद है। निवेश जानकार की राय से करिए। कन्या के जातकों की यदि बात करें तो दिन कोई बहुत अच्छा नहीं है, थोड़ी परेशानी है, अचानक धनहानि की स्थिति बन सकती है। संतान पक्ष से कोई ऐसी सूचना मिलने वाली है जो कि आपको टेंशन में डाल देगी। प्लानिंग के साथ काम करिएगा। हालांकि अच्छी बात यह है कि आज आपकी छठी इंद्रिय पूरी तरह से जागृत रहने वाली है, घटनाओं का पूर्वाभास आपको होगा, पर मन किसी काम में एकाग्र नहीं होने वाला है। जो भी काम करिए बहुत सोच समझ करके करिए, जल्दबाजी में कोई योजना मत बनाइए, सुनी सुनाई बात पर विश्वास मत करिए, दूसरों के कार्य में दखलंदाजी मत करिए। संतान पक्ष से कोई ऐसी सूचना मिल सकती है जो कि आपको दुखी करे। दिन कुल मिलाकर के मिला जुला परिणाम देने वाला है, बहुत अच्छा नहीं है। व्यापारियों को व्यापार में परेशानी रहेगी, तो वहीं नौकरी पेशा लोगों के लिए भी आज के दिन को मैं बढ़िया नहीं कहूंगा। कोई ऐसी सूचना जैसे ट्रांसफर इत्यादि संबंधित आपको मिलने वाली है जो कि आपको दुखी करे। किसी की चुगली मत करिएगा, बुराई मत करिए, बॉस इत्यादि की चुगली न करिए। इस मामले में सावधान रहिए। दाम्पत्य जीवन में अनबन की स्थिति है, प्यार का इजहार नहीं करना, प्रेम संबंध में तनाव की स्थिति है। और विद्यार्थियों की बात करूं तो मन पढ़ाई से नहीं लगेगा, ओवर कॉन्फिडेंस से हानि होगी सो अलग। स्वास्थ्य में भी परेशानी है, पेट में जलन, पेट दर्द या पित्तजन्य रोग से आपको परेशानी होगी। गणेश जी के सम्मुख आज घी का दिया अवश्य जलाइए। लकी अंक पांच, लकी कलर आपके लिए आज बैंगनी है। निवेश से आपको बचना है और भोलेनाथ की आराधना आपको करते रहनी है। तुला के जातकों के लिए भी दिन कोई बहुत अच्छा नहीं है। बहुत सकारात्मक सोच के साथ और खुले दिलो दिमाग के साथ ही आपको आगे बढ़ना है। कार्यक्षेत्र में परेशानी दिखाई पड़ रही है।
हालांकि एक बात बता दूं कि अचल संपत्ति से संबंधित यदि कोई कार्य था, वाहन इत्यादि खरीदने की सोच रहे थे, वो काम बनेगा। जो लोग नौकरी पेशा हैं, विशेष करके सरकारी नौकरी वाले, उनके लिए तो दिन फिर भी ठीक है। कार्यक्षेत्र में जो आपके उच्चाधिकारी हैं उनका सहयोग मिलेगा, लेकिन प्राइवेट सेक्टर वाले जरा सचेत रहें, परेशानी में पड़ सकते हैं। व्यापारी वर्ग भी आज सावधान रहें, जल्दबाजी में कोई कदम न उठाएं, आज धोखा होने वाला है। कोई बड़ी डील इत्यादि के लिए दिन ठीक नहीं है। पार्ट टाइम जॉब के लिए भी यदि प्रयत्नशील हैं तो सफलता बाधित ही दिखाई पड़ रही है। हालांकि संतान पक्ष से कोई अच्छी खबर आपको मिलने वाली है। नया वाहन इत्यादि खरीदने की योजना है, मोबाइल खरीदने की योजना है, करिए। मन की बात हर किसी से शेयर मत करिए। जीवन साथी की ओर से सकारात्मक स्थिति दिखाई पड़ रही है, उनकी भावनाओं का आपको सम्मान करना होगा। जरूरत पड़ने पर उनसे आने वाले दिनों के लिए अगर कोई महत्वपूर्ण विषय है उस पर आप चर्चा कर सकते हैं। विद्यार्थियों की बात करूं तो मन पढ़ाई में नहीं लगेगा, सिरदर्द की शिकायत और टेंशन तनाव रहेगा सो अलग। स्वास्थ्य के मामले में देखें तो भोजन का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना होगा, पेट जन्य रोग की संभावना है। आज एक चम्मच दही खा करके घर से जाइएगा और भोलेनाथ की आराधना प्रातःकाल अवश्य करिएगा। लकी अंक तीन, लकी कलर आपके लिए आज लाल है, निवेश ना करें। वृश्चिक के जातकों के लिए दिन बहुत बढ़िया है। कार्यक्षेत्र में जबरदस्त सफलता, आत्मविश्वास से भरे हुए आप रहेंगे। सोचे हुए सभी काम आपके पूर्ण होते दिखाई पड़ रहे हैं। भाग्य का साथ मिलेगा, योजना आपकी पूरी तरह से सफल। पारिवारिक जीवन में भी कोई कहीं कोई परेशानी थी तो वो परेशानी दूर होगी। बस सफलता मिलने ही वाली है, आप कदम आगे बढ़ाइए। कोई पुराना विवाद परेशानी थी वो खत्म होगी। खर्च पर नियंत्रण रखिए, रखिए, अपनी बात हर किसी से मत शेयर करिए। अगर आप जनता के प्रतिनिधि हैं तो कोई भी बात ऐसी मत बोलिए जिसे बाद में तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा सके। अपने काम के प्रति ईमानदार बने रहिए। व्यापारियों के लिए आज का दिन अत्यंत श्रेष्ठ। ऑफिस हो या फील्ड वर्क, दुकान हो, बड़ा व्यापार हो या छोटा व्यापार, ठीक है, यात्रा आप कर सकते हैं, हर जगह सफलता है। जीवन साथी से सहयोग मिलने वाला है। प्रेम संबंध के मामले में दिन बढ़िया, मजबूती आएगी, दाम्पत्य जीवन सुखद। और बात यदि विद्यार्थियों की करें तो विद्यार्थियों के लिए भी आज का दिन बढ़िया है। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य जन्य रोग की संभावना है, तो अपने स्वास्थ्य का जरूर आपको ख्याल रखना होगा। आज माता पिता का आशीर्वाद दीजिए और भोलेनाथ के आशीर्वाद की तो आवश्यकता है ही। लकी अंक एक, लकी कलर आपके लिए आज ग्रे है, निवेश आप कीजिए। धनु के जातक दो तीन बातों का ख्याल रखें। मद्यपान मांसाहार से दूरी बनाएं, कड़वी वाणी का प्रयोग न करें। दिन बड़ा ही अद्भुत है। कोई बड़ा निवेश करने का मौका आपके हाथ आ रहा है तो चूकिए मत। किसी व्यक्ति से मुलाकात करनी है, और कैसी मुलाकात, सामने वाले पर अपना प्रभाव छोड़ना है, अपना दबाव बनाना है, बढ़िया है। मुलाकात के लिए अच्छा है दिन। दोस्तों से सहयोग मिलेगा, जरूरत पड़ने पर भाइयों से सहयोग मिलेगा, विपरीत का समर्थन मिलने वाला है। कोई बड़ा कार्य शुरू करने की, कोई नया कार्य शुरू करने की योजना है, कदम आगे बढ़ाइए। मन की बात लेकिन हर किसी से मत कहिए। बोलने से पहले व्यक्ति की विश्वसनीयता अवश्य टटोलिए। व्यापारियों को अगर व्यापार से संबंधित कोई टेंशन थी तो वो परेशानी दूर होगी। काम में सफलता मिलने वाली है। जो भी काम आप हाथ में लेते हैं सफलता मिलेगी। शाम होते होते तक हर तरह की परेशानियों से भी आपको मुक्ति मिल जानी चाहिए। जीवन साथी का साथ मिलेगा, हालांकि जीवन साथी से किसी न किसी बात को लेकर के तू तू मैं में मतभेद होने वाला है। बाकी वैसे दिन ठीक है। विद्यार्थी एक्स्ट्रा मेहनत करने के लिए तैयार हैं। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य के मामले में थोड़ी सावधानी जरूरी है। चोट चपेट की घटना भी घटित हो सकती है।
आज घी का दान अवश्य करिएगा, हो सके तो शिव मंदिर में जाकर के करिए। लकी अंक पांच, लकी कलर आपके लिए आज स्काई ब्लू है और भोलेनाथ की आराधना भी करते रहिए, निवेश भी करिए। मकर के जातकों को थोड़ी परेशानी होगी, जरूरत पड़ने पर मदद नहीं मिल पाने वाली है। ऊपर से आपके कठोर व्यवहार, ओवर कॉन्फिडेंस या व्यवहार में घमंड के कारण सामने वाले को तो ऐसा ही प्रतीत होगा, आज लोग आपसे रुष्ट और नाराज भी होने वाले हैं। सो बड़ा सोच समझ करके कदम उठाना है। कोई ऐसा कदम मत उठाइए जिससे करियर में ऊंचाई के बदले, उन्नति के बदले अवनति मिल जाए। पदोन्नति इत्यादि की भी सूचना थी तो उसमें भी बाधा दिखाई पड़ रही है। कार्यक्षेत्र में छोटी मोटी परेशानियां दिखाई पड़ रही हैं। आमदनी में रुकावट, बिना सोचे समझे कोई वादा मत करिए। व्यापारियों को भी व्यापार में सफलता नहीं मिलने वाली, यानी कुल मिलाकर के दिन ठीक नहीं। ऊपर से आक्रामक स्वभाव रहेगा जिसके चलते आप खुद ही परेशान होंगे। कर्ज लेन देन के दृष्टिकोण से भी दिन ठीक नहीं, किसी को धन उधार मत दीजिएगा। जीवन साथी से किसी न किसी बात को लेकर के तू तू मैं मैं होने वाली है। जीवन साथी का सम्मान करिए। प्रेम संबंध के मामले में दिन सामान्य और विद्यार्थियों को भी उचित अनुकूल सफलता मिलते दिखाई नहीं पड़ रही है, परेशानियों में आप रहेंगे। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो गैस व एसिडिटी से संबंधित परेशानी दिखाई पड़ रही है। भोजन पर आपको अपने विशेष रूप से ध्यान देना होगा, परहेज करना होगा। खान पान पर तो नियंत्रण जरूरी है ही। गाय को आज गुड़ अवश्य खिलाइए। लकी अंक तीन, लकी कलर आपके लिए आज पीला है। निवेश ना करें, लेकिन भोलेनाथ की आराधना अवश्य करें। कुंभ के जातकों की बात करूं तो दिन आपके लिए भी कोई खास नहीं है। जिन लोगों पर बहुत भरोसा था उन्हीं से धोखा मिलेगा। कार्यक्षेत्र में परेशानी रहेगी। ऊंचा अधिकारी आपसे के बाद से आज सहमत होते दिखाई नहीं पड़ रहे हैं। आपको अपने काम में बहुत सुधार करना होगा। सरकारी नौकरी से जुड़े हुए हैं तो बेहद सचेत रहिए। प्राइवेट सेक्टर में भी परेशानी दिखाई पड़ रही है। कोई बड़ा परिवर्तन करने की सोच रहे हैं तो भी रुकिए। बुजुर्ग की सलाह आपकी समस्या का समाधान कराएगा या विपरीत की सलाह आपके लिए फायदेमंद होने वाली है। आज धैर्य धारण करना होगा, समय का इंतजार करिए, इसी में भलाई है। व्यापारियों के लिए भी आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया नहीं कहूंगा। व्यापार बढ़ाने की कोशिश में ये न केना प्रकारेण वाला कदम मत उठाइएगा। आय में वृद्धि होगी नहीं, सफलता मिलेगी नहीं, नुकसान होगा स्वलग। जल्दबाजी में कोई काम न करिए, नहीं तो काम आपका बिगड़ेगा। और बात बात पर गुस्सा तो बिल्कुल करने से बचिए, नहीं आपका काम बिगड़ेगा। यात्रा नहीं करनी है। दाम्पत्य जीवन में परेशानी दिखाई पड़ रही है। जो लोग अविवाहित हैं उन्हें विवाह का प्रस्ताव देना और लेना दोनों नहीं चाहिए। और प्रेम संबंध के मामले में भी आज के दिन को मैं बढ़िया नहीं कहूंगा। तो वहीं बात विद्यार्थियों की करें तो मन पढ़ाई में कम ही लगेगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में परेशानी है। पुराना रोग आपको परेशान कर सकता है। आज श्री सूक्त का पाठ घी का दिया जलाकर के लक्ष्मी जी के सम्मुख करेगा। लकी अंक एक, लकी कलर आपके लिए आज पीला है। भोलेनाथ की आराधना करिए, निवेश आपको नहीं करना। तो वहीं मीन के जातकों की बात करूं तो दिन बढ़िया है, अचानक धन लाभ होने वाला है।
कोई उपहार मिलने वाला है। कार्यक्षेत्र में उच्चाधिकारी आज आपसे पूरी तरह से संतुष्ट। कोई बड़ा फैसला करना चाहते हैं तो करिए, कोई नया कार्य प्रारंभ करने की सोच रहे हैं करिए, कोई नया व्यापार पार्टनरशिप में प्रारंभ करने की सोच रहे हैं तो करिए, पर मन की बात मन में ही रखिए। एकाग्र होकर के जितने भी आपके जरूरी काम हो सभी पूरा आपके हो सकते हैं, करिए, सफलता आपको मिलने वाली है। किसी पुराने परिचित से मुलाकात होने वाली है, आपका कोई अधूरा कार्य पूरा होने वाला है। पूर्व का हुआ नुकसान उसकी आज भरपाई होगी, विवाद से बचने की कोशिश करिए। व्यापारियों के लिए आज के दिन को मैं बहुत अच्छा कहूंगा, खर्च पर अपने कंट्रोल रखिएगा। जो लोग अविवाहित हैं उन्हें विवाह का प्रस्ताव मिलेगा। प्यार का इजहार आज आपको नहीं करना, लेकिन जो लोग प्रेम संबंध में ठीक है दिन। दाम्पत्य जीवन भी लगभग ठीक ठाक दिखाई पड़ रहा है, हालांकि जीवन साथी के स्वास्थ्य की चिंता रहेगी। विद्यार्थियों को टेंशन की स्थिति दिखाई पड़ रही है, आपके लिए थोड़ी निराशा भी है। विद्यार्थियों का मन पढ़ाई में कम लगेगा, शिक्षा के क्षेत्र में थोड़ी परेशानी दिखाई पड़ रही है। और स्वास्थ्य के मामले में देखें तो पेट में परेशानी, पेट में गैस, एसिडिटी या पित्तजन्य रोग की संभावना है। लकी अंक एक, लकी कलर आपके लिए आज ब्राउन है। निवेश आप कर सकते हैं, लेकिन भोलेनाथ की आराधना अवश्य आपको करनी है। सभी मीन राशि के जातक भोलेनाथ की आराधना करें और स्वयं केसर का तिलक अवश्य आज लगाएं। तो प्रिय दर्शकों, यथा मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए आज आपके पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।